तो गाइज हम इसका बिल्कुल विरोध करते हैं, मनीष कश्यप जी को बाहर लाया जाए। कि बुड़बक दो तरीका के होते हैं, एक होते हैं बुड़बक और एक होते हैं अनपढ़ बुड़बक। आप समझ रहे होंगे हम कि क्या कहने वाले हैं। सो गाइज देखिए, पाकिस्तान की तरह नहीं होना चाहिए। देखिए उन लोग सोचता है ना कि मेरे झंडा में चांद है तो हम चांद पर पहुंच गए। नहीं, चांद झंडा में चांद होना और चांद पर झंडा होना आसमान ज़मीन का फ़र्क है दोस्तों। तो भारत का जो झंडा है ना वो चांद पर भी फहराता है, लेकिन पाकिस्तान का जो झंडा है वो चांद पर नहीं है, झंडा में चांद घुसा दिया है।
बिहार सरकार वर्सेस मनीष कश्यप, जी हाँ, तेजस्वी वर्सेस मनीष कश्यप की टॉपिक जोरों शोरों से चल रही है, दिनों दिन चल रही है, हर एक मोमेंट हर एक क्षण चल रही है। आज इसी पे डिबेट होने वाला है और हमारे साथ है स्टूडियो में अवध आरआरसी का फाउंडर। जी हाँ, आज दोनों में डिबेट चलेगी। मैं पहला सवाल इनसे मैं पूछना चाहूँगा <clears throat> कि बिहार के चर्चित एवं फेमस चर्चित एवं फेमस यूट्यूबर तथा पत्रकार मनीष कश्यप को हाल ही फिलहाल शायद एक दो दिन पहले जेल में बंद कर दिया गया है। इस विषय में ये क्या कहना चाहेंगे, उन्हें क्यों जेल में बंद किया गया और क्या क्या कहानियाँ थी, ऐसा क्या हुआ?
सबसे पहले आप सभी दर्शकों को तहे दिल से धन्यवाद, और जितने भी हमारे भाई साथी हैं झारखंड बिहार के, उन्हें इस यूट्यूब के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि जो हमें इस मंच पर बोलने का मौका मिला है। तो दोस्तों मैं कहना चाहूँगा मनीष कश्यप सर के बारे में, क्योंकि वो इंजीनियर भी हैं और हमारे एक अच्छा इंस्पायर्ड व्यक्ति हैं और हमें वो इंस्पायर्ड करते हैं हर एक काम करने का। उनके अंदर जो जुनून है, जो जज्बा है, मनीष कश्यप एक चमकता हुआ सूरज है जो कहीं ना कहीं बिहार के एक रोशनी की तरह आगे लाने का प्रयास कर रहे थे और करेंगे भी। तो मैं बताना चाहूँगा कि जो मनीष कश्यप यूट्यूबर हैं और जो पत्रकार बहुत अच्छा हैं, उनके बारे में, वो पूरे बिहार का और पूरे झारखंड का एक उभरता हुआ पत्रकार, एक उभरता हुआ अच्छा चरित्र वाला नेता और एक अच्छा उभरता हुआ हम लोग का ये जो इंस्पायर्ड व्यक्ति कहे जा सकते हैं, एक उदाहरण कहे जा सकते हैं, उन्हें जेल में गिरफ्तार करवाया गया, उन्हें जेल भेजवा दिया गया एक छोटी सी भूल के कारण, जो कि उनको यूट्यूब चैनल पर वीडियो पोस्ट किए, जो तमिलनाडु में जो कांड हुआ उसके कारण। तो गाइस ऐसा नहीं होना चाहिए। जो सरकार है बिहार का, कोई भी, हमें राजनीतिक से कोई मतलब नहीं है, हम एक आम पब्लिक हैं, एक आम जनता है, हमारा बोलने का अधिकार है।
तो साथियों, हमें राजनीतिक से कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं राजनीतिक से। तो गाइज, जो हमारे बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं श्री तेजस्वी यादव, माननीय श्री तेजस्वी यादव जी से पता नहीं उनसे क्या कश्यप जी का, मनीष कश्यप जी का उनसे झगड़ा है, हम नहीं जानते हैं। पर इतना कहना चाहेंगे कि बुड़बक दो तरह के होते हैं, एक होते हैं बुड़बक और एक होते हैं अनपढ़ बुड़बक। आप समझ रहे होंगे हम क्या कहना चाहते हैं, बस यही है। अरे जैसे जैसे मनीष कश्यप आगे बढ़ रहे हैं, कहीं ना कहीं उप मुख्यमंत्री को या वहाँ के बड़े बड़े नेता को डर है कि आगे चल के ये अच्छा नेता ना बन जाए, आगे चल के अच्छा प्रवक्ता नहीं बन जाए, इसीलिए उन्हें अरेस्ट करवा दिया गया, उन्हें दबाया गया है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हर आदमी का अधिकार है बोलने का, हर आदमी का अधिकार है अपना बात, अपना विचार रखने का। वो भी रखे हैं, वो भी बात कर रहे थे, है ना यशवंत जी? तो कहीं ना कहीं हमें लगता है कि कुछ ना कुछ तो गलत हुआ है। तो साथियों, हमने पहला उदाहरण लिया कि बुड़बक दो तरीका के होते हैं, एक होते हैं बुड़बक और एक होते हैं अनपढ़ बुड़बक। आप समझ रहे होंगे हम कि क्या कहने वाले हैं। सो गाइस देखिए, पाकिस्तान की तरह नहीं होना चाहिए। देखिए, उन लोग सोचता है ना कि मेरे झंडा में चांद है तो हम चांद पर पहुंच गए। नहीं, चांद झंडा में चांद होना और चांद पर झंडा होना आसमान ज़मीन का फ़र्क है दोस्तों। तो भारत का जो झंडा है ना, वो चांद पर भी फहराता है, लेकिन पाकिस्तान का जो झंडा है वो चांद पर नहीं है, झंडा में चांद घुसा दिया है। तो क्या मतलब झंडा चांद पर पहुंच गया पाकिस्तान? तो ये सोच गलत है। मैं कहना चाहूँगा कि जो इंस्पायर्ड व्यक्ति हैं उन्हें आगे लाने का मौका मिलना चाहिए, ताकि हर यूथ लोग, हर युवा लोग उसको देखकर इंस्पायर्ड हो और आगे बढ़े। वो जो लेखन में हम लोग में, युवाओं में जो जुनून और जोश भरते हैं ना बात करने का, एक स्किल डेवलप करने का, बहुत ही अच्छा प्रयास था और बहुत अच्छा प्रयास है और बहुत अच्छा प्रयास रहेगा मनीष कश्यप जी का, क्योंकि हम सब युवा उनके साथ हैं।
जैसा कि पता होगा आप लोगों को कि तमिलनाडु वर्सेस बिहार, ऐसा माना जा रहा था कि बिहार के बहुत से मजदूर, हाँ बिल्कुल सही बात है सर कि बिहार में कुछ संसाधन नहीं, रिसोर्सेज नहीं, बहुत कुछ कमी है, बहुत गरीबी भी है। तो बिहार के मजदूर हमेशा भारत के हर एक कोने में रहते हैं, हर एक कोने में काम करते हैं जीवन पालन के लिए। तो ऐसा यहाँ पर मनीष कश्यप द्वारा बोला गया कि बिहार के जो मजदूर हैं तमिलनाडु में, उन्हें बहुत बेरहमी से पीटा जा रहा है, मारा जा रहा है, काटा जा रहा है। और इस इन्होंने ऐसा कुछ बताया। और तेजस्वी जो हैं, तेजस्वी मुख्यमंत्री तेजस्वी सर जो हैं, उन्होंने बताया कि जो मनीष कश्यप का जो ये वीडियो जो है, वीडियो उन्होंने पोस्ट किया सोशल मीडिया पे, वो स्क्रिप्टेड है, वो बनाया हुआ है, ये झूठ का है और ये दो स्टेट के बीच में लड़ाने की एक साजिश हो सकती है। तो क्या इस विषय में क्या कहना चाहेंगे? क्या कि मनीष कश्यप ने तो इस इस स्टेटमेंट को खारिज भी किया, बोला जो भी मैंने दिखाया वो सच दिखाया, बट बिहार सरकार की तरफ से जो स्टेटमेंट आई है कि वीडियो स्क्रिप्टेड है, बिल्कुल झूठ है, दो स्टेट के लड़ाने की साजिश है। तो इस मुहिम, इस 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 बात को आप किस तरह से देखते हैं कि कौन सही हो सकता है, क्या सही हो सकता है, क्या गलत हो सकता है?
देखिए, मेरा जो मानना है कि जो मनीष कश्यप पत्रकारिता में जो काम कर रहे थे वो कहीं से कहीं अपनी क्लिप नहीं बनाए हैं। जो भी वीडियो वायरल हुआ था मारपीट का और फिर जो तमिलनाडु का वीडियो, वो अपने से नहीं बनाए हैं, वो कहीं ना कहीं उनको सोशल मीडिया से ही मिला होगा। और वो तो घूमते रहते हैं, तमिलनाडु भी गए वो, वहाँ जाके जायज़ा लिए, वहाँ का पब्लिक से मिले और जो बिहारी वहाँ पे काम कर रहे थे उनसे मिले और बात किए। तो कुछ बिहारियों ने बताया कि यह घटना घटी है और कुछ बिहारियों ने बताया कि ये घटना नहीं घटी है, पर स्पष्ट रूप से पता नहीं चल पाया। फिर भी एक वीडियो के माध्यम से, एक क्लिप के माध्यम से किसी पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा देना, देशद्रोह का इल्ज़ाम लगा देना और दो स्टेट में झगड़ा करवाने का जो उत्पन्न बात वाली है वो लगा देना थोड़ा गलत हो सकता है। क्या है गलत, क्या है सही, ये तो हम प्रशासन पर छोड़ते हैं। ये जो न्यायाधीश है, न्यायालय है, उसके लिए वो डिसाइड करेंगे, हम कौन होते हैं डिसाइड करने वाले। तो ये तो उन लोग पर निर्भर करता है कि क्या सच है क्या गलत है। लेकिन जो मनीष कश्यप जी वीडियो दिखा रहे थे, हम लोग को तो लग रहा है कि कहीं ना कहीं सही है, क्योंकि वीडियो में साफ-साफ दिख रहा था उस टाइम कि ज़बरदस्ती छुरा मारा जा रहा है और ज़बरदस्ती पीटा जा रहा है। चाहे कर्मचारियों को कोई गलती की वजह से पीटा जाए या हम लोग को जो मेन भाषा है, प्रॉपर भाषा भोजपुरी का, हिंदी का, उसके माध्यम के द्वारा पीटा जाए, उसको गलत आरोप कह के पीटा जाए, वो अलग चीज़ होता है। लेकिन हम इस बात से संतुष्ट नहीं हैं कि मनीष कश्यप बेवजह का वीडियो बनाए होंगे, क्योंकि बेचारे बहुत सच्चे और एक ईमानदार पत्रकार हैं और बहुत ही अच्छे एक इंस्पायर्ड व्यक्ति हैं। उनके बारे में हम गलत नहीं कह सकते हैं। बस, और आगे आप सबसे बात करेंगे।
कि सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि अक्सर बिहार के मजदूर जो बेसिकली गरीब लोग हैं वो हमेशा टारगेट पे होते हैं अदर स्टेट में भी। हाल फिलहाल में गुजरात पे टारगेट, गुजरात में टारगेट पे हुए बिहार के मजदूर थे। अक्सर कहीं कहीं कभी कभी सुनने में आता दिल्ली में टारगेट होते हैं, हमेशा टारगेट होते हैं। तो इस विषय में कभी भी विश्वास करना बहुत डिफ़िकल्ट होगा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ होगा, हो भी सकता है जहाँ तक मेरी मत है। लेकिन एक चीज़ और भी सोचने वाली है कि सर आपको पता होगा कि बिहार में आगामी चुनाव है 2024, क्या आप बताना चाहेंगे कि ऐसा तो नहीं हो सकता कि 2024 जिस प्रकार से मनीष कश्यप का एक स्टेटमेंट था कि 180 दिन के भीतर आपकी सरकार को मैं गिरा दूंगा, ऐसा तो नहीं है कि तेजस्वी सर को, बिहार के मुख्यमंत्री को इनका डर सताने लग रहा है कि अगर मनीष कश्यप को छोड़ दिया जाए तो ऐसा कुछ होने वाला है, ऐसा कुछ हो जाएगा। इसलिए खासतौर पर क्या ये राजनीतिक षड्यंत्र हो सकती है, जानबूझ के बंद किया गया है क्या, क्या लॉन्ग टर्म के लिए बंद किया गया? इस विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हो सकता है, जैसे कि हमने एक वीडियो में देखा कि जो एडवोकेट है पटना का उच्च न्यायालय का, वो बता रहे थे कि कुछ इन पे जो धारा लगा है वो वैल्यूबल है और कुछ जो धारा है नॉन वैल्यूबल है। तो साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि हो सकता है यह राजनीति का भी एक षड्यंत्र है, एक राजनीति का षड्यंत्र के माध्यम उन्हें फंसाया जा रहा है, क्योंकि वो बड़े-बड़े नेता नहीं चाहते हैं कि कोई भी पढ़ा लिखा इंसान, कोई भी एक अच्छा चरित्र वाला इंसान और कोई भी तेज तराज व्यक्ति इस मंच पे आए और आगे बढ़े।
और कहीं ना कहीं बड़े-बड़े नेताओं को ये लग रहा है कि मनीष कश्यप आने वाले दिनों में उप मुख्यमंत्री बन सकते हैं और मुख्यमंत्री बन सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर एक माइंड पावर है, उनके अंदर एक बहुत बड़ा स्किल है जो हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होता है। आप बता सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति नौवां पास यदि टेंथ का कोई इक्वेशन सेल्फ करे तो कर लेगा, नहीं कर पाएगा। लेकिन मनीष कश्यप एक इंजीनियर है, वो एक पढ़ा लिखा व्यक्ति है, वो अच्छा से सोल्व भी कर सकता है और अच्छा से डिबेट भी कर सकता है और अच्छा से भाषण भी कर सकता है। उनके पास कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा नेता का रूप छुपा हुआ है। इसीलिए बिहार सरकार डर रही है, वहाँ का जो नेता है वो डर रहे हैं कि कहीं ना आगे चल के ये बहुत बड़ा नेता नहीं बन जाए और हमारा पेट पर लात नहीं मारे। इसी के वजह से हो सकता है कि राजनीति का एक क्लू ढूंढकर और राजनीतिक के षड्यंत्रों के माध्यम से, षड्यंत्रों के आरोप में उन्हें गिरफ्तार करवाया गया होगा। ये एक मतलब कि अजम्पशन है, एक सोच हो सकता है उनका जो उन्हें जेल में बंद करवाए। हो सकता है कि कहीं ना कहीं मनीष कश्यप का भी हो सकता है कि किसी बड़े नेता से लिंकअप हो, ये मेरा मानना नहीं है, एक अनुमान लगाया जा सकता है। तो गाइस इस पर हम यही कहना चाहेंगे कि अजम्पशन है, हो सकता है, मतलब अज्यूम किया जा सकता है, कल्पना किया जा सकता है इसके बारे में। बाकी आगे और यशवंत जी राणा समझाएंगे।
और ऐसे बहुत बार सुनने में आती है कि आ, मनीष कश्यप बेसिकली अपोजिट पार्टी वाले, कोई पार्टी वाले होते हैं तो कोई आ, इनका सपोर्टर है, कोई उनका सपोर्टर है, कोई फलना सपोर्टर है, कोई चिल्ला सपोर्टर है। बहुत बार ऐसा बोला जाता है कि मनीष कश्यप हो सकते हैं बीजेपी का एजेंट है या इनका एजेंट है, उनका तरफ से बोलते हैं। क्या वो सच में ऐसे कर सकते हैं? क्या वो बिल्कुल बीजेपी का एजेंट हो सकते हैं क्या? ऐसा बहुत बार सुना जाता है अपोजिट सरकार से, अपोजिट बंदे से।
देखिए, हम तो कहेंगे कि कहा जाता है कि सूरज में चाहे कितनी गर्मी हो समुंदर नहीं सुखा सकता। सूरज में चाहे जितनी गर्मी हो वो समुंदर नहीं सुखा सकता। तो गाइज सच्चाई, सच्चाई ऐसा चीज़ है ना कि चाहे लाख प्रयास करो उस छुप नहीं सकता है, आज न कल वो आ जाएगा। झूठ पल भर के लिए आपको आश्वासन के लिए यहाँ पे संतुष्ट तृप्त कर सकता है, खुशी दे सकता है, लेकिन सच्चाई, सच्चाई आपको एक घंटा, एक दिन, दो दिन आपको परेशान करेगा, दुख देगा, लेकिन वो ज़िंदगी भर आपको हंसाएगा। इसीलिए सच्चाई से कभी भागना नहीं चाहिए। मैं बार बार कह रहा हूँ कि सूरज में चाहे जितना गर्मियाँ हो जाए, जितना तपसी बढ़ जाए, समुद्र नहीं सुखा सकता। इसीलिए अगर जो मनीष कश्यप चमका है, चमकेगा और आगे चल के बढ़िया नेता बनेगा। चाहे इसके बारे में कोई कुछ कहे, वो एक बहुत अच्छा पत्रकार है और रहेगा, क्योंकि उनके अंदर बहुत सच्चाई है। वो कितने माताओं का, कितने लूल्हे का, कितने लंगड़ों का, कितने घर उजड़े व्यक्तियों का घर बसाया है, माताओं का आंसू पोछा है। वैसा वैसा व्यक्ति को हर आदमी का दुआ है, वो कभी अंदर नहीं रह सकता है। उन्हें चाहे जितने भी व्यक्ति वहाँ से मिल जाएं, जितने भी नेता लग जाएं, जितने भी नेता लग जाएं, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ने देंगे हम लोग, क्योंकि हम लोग सब साथ हैं। तो गाइस फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में, हम लोग देखते हैं और अगले जो भी न्यूज़ आएगा उसके बारे में आप लोग बताते रहेंगे। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।